स्वागत है आप सबका फिर से मेरे चैनल पर, जिसका नाम है T A G Tally account G S T. दोस्तों, Tally Prime सॉफ्टवेयर में आपने सैकड़ों एंट्रीज कर रखी हैं, हज़ारों एंट्रीज कर रखी हैं और उन सैकड़ों एंट्रीज में से, हज़ारों एंट्रीज में से आप अमाउंट के आधार पर किसी भी एंट्री को सर्च करके सामने लाना चाहते हैं तो आप ये सेकंडों में कर सकते हैं। कैसे, चलिए जानते हैं। दोस्तों, Tally Prime सॉफ्टवेयर का जो लेटेस्ट वर्जन है 3.0 और इससे आगे आने वाले जो भी वर्जन होंगे, है ना, उन सारे के सारे वर्जन में आप इसी तरह से सैकड़ों हजारों एंट्री में से अमाउंट के आधार पर किसी भी एंट्री को सेकंडों में सर्च करके सामने ला सकते हैं। इसके लिए हम चलते हैं सबसे पहले यहाँ पर दोस्तों डे बुक में। मैंने डे बुक को सिलेक्ट किया और एंटर प्रेस किया। दोस्तों हम आ गए डे बुक में और यहाँ पर मैं पूरा पीरियड कर देता हूँ 1 अप्रैल 2023 से लेकर और 31 मार्च 2024 के बीच में करीब मैंने यहाँ पर 200 एंट्रीज कर रखी हैं। अब यहाँ पर मुझे अमाउंट के आधार पर किसी भी एंट्री को सर्च करना है तो सेकंडों में मैं सर्च कर सकता हूँ। अमाउंट का मतलब ये लास्ट अमाउंट, जो लास्ट अमाउंट होगा, अगर आप सेल्स या परचेज की एंट्री को अमाउंट के आधार पर सर्च करना चाहते हैं तो जो लास्ट का अमाउंट है उस अमाउंट के आधार पर आप किसी भी एंट्री को सेकंडों में सर्च करके सामने ला सकते हैं। अब मैं डे बुक में हूँ, उस स्थान पर हूँ जहाँ पर कि मैंने किसी भी वाउचर में जो एंट्री कर रखी होंगी वो सारे के सारे वाउचर में की गई एंट्री मुझे इस जगह पर मिल जाएंगी। अब इस जगह पर हम इसका यूज़ करना सीखते हैं। इसके अलावा और भी जगह हैं, वहाँ से भी आप इस फीचर का यूज़ कर सकते हैं और किसी भी एंट्री को अमाउंट के आधार पर सेकंडों में सर्च करके सामने ला सकते हैं। डे बुक में मैं हूं और यहां से मुझे अमाउंट के आधार पर एंट्री सर्च करनी है और वो अमाउंट है 1,23,816। तो आपको क्या करना होगा, जब भी आपको अमाउंट के आधार पर एंट्री सर्च करनी है तो साइड में बटन बार है, यहाँ आपको अप्लाई फिल्टर लिखा हुआ एक बटन मिलेगा, इस पर क्लिक करिए करिए आप, या फिर कंट्रोल के साथ एफ प्रेस करिए इस फीचर को यूज करने के लिए। तो अप्लाई फिल्टर लिखे हुए बटन पर मैंने कर दिया क्लिक। जैसे ही दोस्तों आप ऐसा करेंगे आपके सामने स्क्रीन इस तरह से अपीयर हो जाएगी। यहाँ पर आपको बैक जाना है, इस जगह पर आ जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर अप्लाई फिल्टर में बाय डिफॉल्ट यहाँ पर वाउचर है और वाउचर ही हमको रहने देना है, हम यहाँ पर कुछ भी चेंजेस नहीं कर सकते। एंटर प्रेस करेंगे, अब फील्ड में हमारा कर्सर आ गया। जैसे ही फील्ड में हमारा कर्सर आया, बाय डिफॉल्ट यहाँ पर एनी फील्ड लिखकर आ गया और साइड में यहाँ पर लिस्ट ऑफ फील्ड्स आपके सामने आ जाएंगे। यहाँ पर आपको क्या करना है, आ जाना है लेजर डिटेल में और लेजर डिटेल में आने के बाद यहाँ पर सेकंड ऑप्शन आपको मिलेगा लेजर अमाउंट। आपको यहाँ पर लेजर अमाउंट कर देना है। जब भी आप अमाउंट के आधार पर किसी भी एंट्री को सर्च करना चाहते हैं तो फील्ड में आपको कर देना लेजर अमाउंट। मैंने यहाँ पर लेजर अमाउंट कर दिया। कंडीशन में आ गया इक्वल टू, है ना। तो इक्वल टू का मतलब क्या है कि जो अमाउंट आप सर्च करना चाहते हैं, जिस अमाउंट के आधार पर आप एंट्री सर्च करना चाहते हैं, तो आप यहाँ पर सेम टू सेम अमाउंट डालेंगे। तो यहाँ पर आप कंडीशन में कर दीजिए equal to, list of conditions में मैंने ले लिया इक्वल टू, यानी सेम टू सेम अमाउंट में डालूंगा और उसी अमाउंट से रिलेटेड जितनी भी एंट्री होंगी वो हमारे सामने सर्च होकर आ जाए। लुक फॉर में आपको क्या करना है, जो भी अमाउंट है, जिस अमाउंट के आधार पर आप एंट्री सर्च करना चाहते हैं वो सेम टू सेम अमाउंट यहाँ पर डाल दीजिए। तो वो अमाउंट है एक लाख तेईस हजार आठ सौ सोलह रुपये। तो मैंने यहाँ पर डाल दिया एक लाख तेईस हजार आठ सौ सोलह रुपये, ठीक है ना। अब आपको क्या करना है, एंटर प्रेस करना है।
जैसे ही मैंने एंटर प्रेस किया तो देखिए यहाँ पर एक एंट्री हमारे सामने सर्च होकर आ गई, है ना। और इसको हम एंटर प्रेस करेंगे तो देखिए इसका अमाउंट है, लास्ट वैल्यू है एक लाख तेईस हज़ार आठ सौ सोलह रुपये। तो इतनी सारी जो एंट्रीज थी डे बुक में, उन सारी की सारी एंट्रीज में से मैंने सेकंडों में जिस अमाउंट के आधार पर एंट्री सर्च करनी थी उस अमाउंट के आधार पर मैंने एंट्री सर्च कर ली और वो एक एंट्री हमारे सामने इस तरह से ओपन होकर आ गई। अब मैं एस्केप की प्रेस करता हूँ, फिर इस जगह पर आ जाता हूँ। एक और अमाउंट है, उसके आधार पर भी मैं एंट्री सर्च करना चाहता हूँ, तो फिर से मैं अप्लाई फिल्टर में जाऊंगा। अप्लाई फिल्टर में जाने के बाद फील्ड्स में मैं कर दूंगा यहाँ से लेजर अमाउंट, है ना। तो फील्ड में मैंने लेजर अमाउंट कर दिया, यहाँ पर कंडीशन में इक्वल टू रखूंगा और लुक फॉर में मैं वो अमाउंट डाल देता हूँ जिस अमाउंट के आधार पर मैं एंट्री सर्च करना चाहता हूँ। तो यहाँ पर वो अमाउंट है दो लाख चौदह हज़ार सात सौ चार और मैंने एंटर प्रेस कर दिया। तो ये देखिए दो एंट्री ऐसी आ गई जिनका अमाउंट दो लाख सत्रह हज़ार, दो लाख चौदह हज़ार सात सौ चार रुपये था, है ना। तो इस तरह से जो आप अमाउंट सर्च करना चाहते हो उस अमाउंट की जितनी भी एंट्री होंगी वो आपके सामने इस तरह से सर्च होकर आ जाएंगी और इनमें से आपको कोई गलती हो गई तो आप उनको देख सकते हैं। और कभी आपको अचानक से कोई भी अमाउंट के आधार पर एंट्री सर्च करना है तो आपको इतनी सारी सौ, दो सौ, पाँच सौ, हज़ार एंट्रियों में से देखना नहीं पड़ेगा, सीधे आप फिल्टर लगाकर और बड़ी आसानी के साथ आप किसी भी एंट्री को अमाउंट के आधार पर सर्च कर सकते हैं। ये तो मैंने आपको बता दिया डे बुक जहां से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा कोई भी और भी रजिस्टर है, किसी भी रजिस्टर में जाकर भी आप इस तरह से एंट्री को सर्च कर सकते हैं अमाउंट के आधार पर। जैसे कि मैं यहाँ पर जाता हूँ डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स में, फिर जाता हूँ अकाउंट बुक्स में, और यहाँ पर जब आप आते हैं दोस्तों तो देखिए यहाँ पर आपको काउंटर रजिस्टर, पेमेंट रजिस्टर है ना, receipt register, sales register, purchase register, general register, debit note और क्रेडिट नोट आदि रजिस्टर आपको मिलते हैं। तो किसी भी रजिस्टर में जाकर आप इसी तरह से अमाउंट के आधार पर एंट्री सर्च कर सकते हैं। मैं यहाँ पर एग्जांपल ले रहा हूँ परचेज रजिस्टर का, है ना। तो यहाँ पर मैं आ गया दोस्तों परचेज रजिस्टर, मैंने परचेज रजिस्टर को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस किया और यहाँ पर किसी मंथ को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस कर दिया और पूरा पीरियड मैंने यहाँ पर ले लिया। अब परचेज में भी देखेंगे तो कई सारी मैंने यहाँ पर एंट्रीज कर रखी है, है ना। तो आप किसी भी रजिस्टर में आकर भी इसी तरह से अमाउंट के आधार पर एंट्री सर्च कर सकते हैं फिल्टर लगाकर। अब इस जगह मुझे एक एंट्री सर्च करनी है, है ना, वो है एक लाख चौंसठ हज़ार दो सौ तीन रुपये की, है ना। तो अप्लाई फिल्टर में गया, अप्लाई फिल्टर में आने के बाद मैं इस जगह पर फील्ड में कर्सर लेकर आया। फील्ड में कर्सर लेने के बाद लेजर डिटेल्स के अंतर्गत यहाँ पर लेजर अमाउंट है तो मैंने लेजर अमाउंट कर दिया, ठीक है ना, क्योंकि अमाउंट के आधार पर मैं एंट्री सर्च करना चाह रहा हूँ। कंडीशंस में इक्वल टू रहने दूंगा और यहाँ पर वो अमाउंट डाल दूंगा जिस अमाउंट के आधार पर मुझे एंट्री सर्च करनी है, और वो अमाउंट है एक लाख चौंसठ हज़ार दो सौ तीन। तो मैंने एक लाख चौंसठ हज़ार दो सौ तीन डाला और एंटर प्रेस किया तो ये देखिए उसने ये एंट्री हमारे सामने निकाल कर दे दी। यानी इतनी सारी जो मैंने परचेज की थी उसमें कई सारी परचेज वाउचर की एंट्री थी और उनमें से उसने अमाउंट के आधार पर ये एंट्री में सर्च कर कर दे दी। और देखिए यहाँ पर इसका अमाउंट है जो लास्ट वैल्यू है, इनवॉइस वैल्यू, वो है एक लाख चौंसठ हज़ार दो सौ तीन रुपये।
तो इस तरह से आप किसी भी रजिस्टर में जाकर भी इसको यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आप किसी भी पार्टी के लेज़र में जाकर भी, कोई भी लेज़र हो, पार्टी का क्या है है ना, पार्टी के अलावा कोई भी लेज़र हो, किसी भी लेज़र में जाकर आप इसी तरह से अमाउंट के आधार पर एंट्री सर्च कर सकते हैं। उसका भी एग्जाम्पल मैं दे देता हूँ, उस तरह से आप समझ जाए, ठीक है ना। तो यहाँ पर मुझे लेज़र में जाना है किसी पार्टी के, तो डिस्प्ले मोर रिपोर्ट्स को मैंने सिलेक्ट किया, एंटर प्रेस कर दिया। फिर यहाँ से अकाउंट बुक्स को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस किया, फिर लेज़र को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस किया। अब यहाँ पर जितने भी लेज़र हैं, किसी भी लेज़र में जाकर, यानी यहाँ पर क्या होता है कि वो सारे के सारे लेज़र आपको मिलते हैं जिनमें कि आपने कोई भी ट्रांजेक्शन किया, उस लेज़र को सिलेक्ट कीजिए तो सारे के सारे ट्रांजेक्शन आपको दिख जाते हैं ना। तो किसी भी लेज़र में जाकर आप इस तरह से एंट्री को सर्च कर सकते हैं अमाउंट के आधार पर। अब यहाँ पर मैं एक लेज़र ले लेता हूँ और वो लेज़र है दोस्तों यहाँ पर राघव ट्रेडर्स का। तो मैंने यहाँ पर राघव ट्रेडर्स का लेज़र लिया और एंटर प्रेस कर दिया। अल्ट के साथ F2 press करके मैं पूरा पीरियड कर देता हूँ। अब देखिए राघव ट्रेडर्स के लेज़र में है और यहाँ से भी हम अमाउंट के आधार पर एंट्री को सर्च कर सकते हैं। यानी हमसे ये पूछा गया, हमारे जो ऑनर थे उन्होंने हमसे पूछा कि भाई हमने इनको राघव ट्रेडर्स को एक सेल की थी, उसका अमाउंट था छियासी हज़ार पाँच सौ पिचासी रुपये, कौन सी एंट्री थी वो? तो यहाँ पर मैं Apply Filter में जाऊँगा, Apply Filter में जाने के बाद फिर आ जाऊँगा यहाँ पर फील्ड में। तो मुझे क्या करना है, अमाउंट के आधार पर ही एंट्री सर्च करनी है। तो यहाँ पर मैं लेजर अमाउंट कर दूंगा लेजर डिटेल्स के अंतर्गत, है ना। तो देखिए फील्ड में आ गया ledger amount, condition equal to रखूंगा और वो अमाउंट डाल दूंगा जिस अमाउंट के आधार पर मुझे एंट्री सर्च करनी है। वो अमाउंट है छियासी हज़ार पाँच सौ पिचासी रुपये। तो मैंने छियासी हज़ार पाँच सौ पिचासी रुपये डाला और एंटर प्रेस किया। तो इतनी सारी एंट्रीज में उसने वो एक एंट्री हमें निकाल कर दे दी जिसका कि अमाउंट था छियासी हज़ार पाँच सौ पिचासी रुपये। तो इस तरह से ये जो फीचर है इसको दोस्तों ओवरऑल आप कई जगह से इसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको यहाँ पर कुछ एग्जांपल से बताया, डे बुक में आप इसको यूज़ कर सकते हैं, किसी भी रजिस्टर में जाकर यूज़ कर सकते हैं, किसी भी लेज़र में जाकर यूज़ कर सकते हैं। तो मैं समझता हूँ आज का टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें। धन्यवाद।